नमस्कार दोस्तों, welcome to home plan for you. आज हम जो PLAN डिस्कस करेंगे उसका साइज है thirty three feet into thirty five feet, यानी कि eleven thousand fifty five square feet square feet. इसमें होगा आपका three B H K, three B H K and इसका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट हो जाएगा फोर्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड, यानी कि फोर्टीन पॉइंट फाइव लाख ये हो जाए अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट। इस PLAN में आपको जो मिल जाएगा, यहाँ पर मिल जाएगा प्रोच, ये हो जाता है आपका पोर्टिको, और यहाँ पर मिल जाता है आपका मेन गेट। मेन गेट के सामने आपको मिल जाता है एक लिविंग हॉल, और लिविंग हॉल का राइट साइड में मिल जाता है एक स्टेयर केस, और यहाँ पर मिल जाता है आपका एक डाइनिंग स्पेस। ये आपका पहला Bedroom, ये आपको मिल जाता है यहाँ पर एक कॉमन टॉयलेट, और ये आपका दूसरा Bedroom, और यहाँ पर किचन हो जाता है आपका, जो कि किचन के पास में आपको मिल जाता है एक डाइनिंग स्पेस, और यहाँ पर मिल जाता है आपका एक मास्टर Bedroom. रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि मैं आगे इसका इंटीरियर, इसका डिटेल साइज और इसका डिटेल एस्टिमेट भी आपको दिखाऊंगा, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। और कुछ डाउट रहेगा तो ज़रूर कमेंट कर देना, मैं आपको समझा दूंगा। लेकिन मैं जो प्रॉमिस है, आप वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपको सब कुछ पता चल जाएगा दोस्तों। और प्लीज़ दोस्तों मुझे ज़रूर सपोर्ट देना, आप बिल्कुल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप जितना पर आप जो भी सोशल मीडिया यूज करते हैं प्लीज़ दोस्तों शेयर करना। मैं आपको फ्री में House Plan प्रोवाइड करता हूँ दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों मुझे ज़रूर सपोर्ट देना, आपका सपोर्ट ज़रूरत है मुझे दोस्तों, प्लीज़ समझिए। ये आपका आज का जो PLAN हम डिस्कस करेंगे उसका फुल व्यू है, वीडियो को एंड तक देखें, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। अभी हम देखेंगे आज का जो थ्री BHK का House Plan है उसका इंटीरियर। हम इंटीरियर में देखते हैं कि आप घर बनाने के बाद क्या क्या कहाँ पर प्लेस कर सकते हैं, एक ओवरऑल व्यू देते हैं। ये आपका प्रोच, प्रोच के सामने जो आपका मेन गेट हो जाता है, मेन गेट के सामने आपको लिविंग हॉल मिल जाता है। लिविंग हॉल पर हम यहाँ पर दो ठो सोफा और यहाँ पर तीन ठो और यहाँ पर एक सीटर भी दिए हैं, और ये सोफ़ा मिडिल में डाले हैं क्योंकि अच्छा लगेगा। और यहाँ पर आप एक टीवी यूनिट भी दे सकते हैं, आपकी मर्जी। और आप यहाँ पर ऐसे भी सोफ़ा डाल सकते हैं दोस्तों। और जो स्टेयर का ऑफ है ऐसे होके आप यहाँ पर होके यहाँ पर आप लैंडिंग कर देंगे स्टेयर का। जो यहाँ पर आपको डाइनिंग स्पेस मिल जाता है, हम डाइनिंग स्पेस पर एक सिक्स सीटर का डाइनिंग टेबल अच्छा तरह से रख दिए हैं यहाँ पर।
और यहाँ पर जो आपको पहला Bedroom मिल जाता है, पहला Bedroom पर हम डोर के सामने हम यहाँ पर दिए आपका एक वेडड्रॉप और इसी कॉर्नर पे हम दिए आपका एक बेड और इसी कॉर्नर पे दिए आपका जो कि डोर का राइट साइड कॉर्नर पे हो जाता है आपका एक मिरर यूनिट दोस्तों। और यहाँ पर जो आपको एक कॉमन टॉयलेट मिल जाता है, कॉमन टॉयलेट पर हम डोर के सामने आउटर वॉल पर दिए आपका एक कमोड और यहाँ पर हम दिए आपका एक शावर और इसी कॉर्नर पे हम दिए आपका एक वॉश बेसिन दोस्तों। आपको जो दूसरा Bedroom इसी PLAN में मिल जाता है, दूसरा Bedroom पर हम डोर की लेफ्ट साइड कॉर्नर पे दिए आपका एक मिरर यूनिट और डोर का इसी कॉर्नर पे दिए आपका एक बेड और डोर के सामने हम यहाँ पर दिए आपका एक वार्डरोब। जो आपको इसी पर आपको एक किचन मिल जाता है। किचन का ये आपका एक स्लैब, स्लैब के ऊपर हम दिए आपका एक स्टोव और स्टोव का जो कि इसी साइड पे जो कि कॉर्नर पे स्लैब की कॉर्नर पे हो जाता है आपका एक सिंक और इसी कॉर्नर पे स्लैब नहीं दिया है क्योंकि यहाँ पर स्पेस छोड़े हैं, यहाँ पर फ्रिज रखे हैं, यहाँ पर फ्रिज रखने के लिए आपका स्पेस हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ का जो डोर हो जाता है इसका पास पास में ही आपको एक डाइनिंग स्पेस मिल जाता है इस PLAN में। जो आपको यहाँ पर एक मास्टर Bedroom मिल जाता है, मास्टर Bedroom पर हम आउटर वॉल फेस करके यहाँ पर दें आपका एक बेड और डोर के सामने हम यहाँ पर दें आपका एक वेडड्रॉप और डोर का जो कि राइट साइड पे यहाँ पर जो आपका अटैच टॉयलेट का जो कि एक वाल है, यहाँ पर हो जाएगा आपका एक मिरर यूनिट दोस्तों। को ये अच्छा हो जाएगा क्योंकि आपका टॉयलेट का पास में हो जाएगा। और जो इसका अटैच टॉयलेट का जो टॉयलेट है हम आउटर वॉल पर हम दें आपका एक कमोड और इसी वॉल पर दें आपका एक शावर और इसी कॉर्नर पे जो कि डोर का राइट साइड पे हम दें आपका एक वॉश बेसिन। प्लीज़ दोस्तों चैनल को Subscribe करें। मैं इसी चैनल पे आपके कमेंट की साइज के हिसाब से वीडियो अपलोड करता हूँ। bell icon को प्रेस कर दे क्योंकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर ज़रूर कीजिए और मुझे ज़रूर सपोर्ट दे दोस्तों। एक बात बोलता हूँ कि आप मैं यहाँ पर आपको दिखा दूंगा कि मेरा जो सब्सक्राइबर होता है जो वो ओनली 20% वीडियो देख रहे हैं और 80% दोस्तों को वीडियो नॉन सब्सक्राइबर देख रहे हैं। प्लीज़ दोस्तों मुझे ज़रूर सपोर्ट देना, ये जो इसको उल्टा कर देना दोस्तों। आप Subscribe करें और वीडियो को ज़रूर देखें दोस्तों। आप Subscribe नहीं कर रहे हैं प्लीज़ दोस्तों ज़रूर सपोर्ट देना, मुझे ज़रूरत है आपका सपोर्ट को, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ। इतना 160 प्लस House Plan आपको फ्री में प्रोवाइड कर चुका हूँ दोस्तों। आप जो भी कमेंट करते हैं आपके कमेंट के ही हम House Plan प्रोवाइड करते हैं दोस्तों, लेकिन आप सपोर्ट बिल्कुल नहीं दे रहे हैं। रिक्वेस्ट करता हूँ दोस्तों सपोर्ट ज़रूर दे मुझे। ये आपका इंटीरियर का फुल भी और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिए दोस्तों। आपका फैमिली, आप जो भी सोशल मीडिया यूज करते हैं दोस्तों, प्लीज़ दोस्तों रिक्वेस्ट करता हूँ शेयर ज़रूर कीजिए। हम आगे इसका डिटेल साइज और इसका डिटेल एस्टिमेट भी देखेंगे वीडियो को एंड। अभी हम डिस्कस करेंगे आज का जो 33 इंटू 35 feet का House Plan है उसका डिटेल साइज। ये जो प्रोच है, प्रोच का लेंथ है आपका 11 feet 4 inch and width है आपका 5 feet 8 इंच। इसमें जो आपको मेन गेट मिल जाता है, मेन गेट आपका 5 feet का है। जो आपको लिविंग हॉल और ड्राइंग हॉल मिल जाता है, ड्राइंग हॉल का लेंथ है आपका यहीं से यहीं तक आपका है 11 feet एंड विड्थ है आपका 11 feet. आपका स्टेयरकेस का जो एरिया है वो आपका, इसका लेंथ है आपका टेन feet एंड इसका विड्थ है आपका एट feet फोर इंच। जो स्टेयर का राइजर है वो आपका सेवन इंचेस का और जो स्टेयर का ट्रेड है वो आपका टेन इंचेस का। दोस्तों स्टेयर का ऑफ ऐसे हो क्या आप यहाँ पर लैंडिंग कर देंगे। जो आपको यहाँ पर डाइनिंग स्पेस मिल जाता है, डाइनिंग स्पेस यहीं से यहीं तक कैलकुलेट हुआ है जो कि फोर्टीन feet है इसका लेंथ और इसका विड्थ है आपका यहीं से यहीं तक आपका सिक्स feet है दोस्तों। तो इसमें आपको पहला Bedroom मिल जाता है। पहला Bedroom उसका लेंथ है आपका टेन feet एंड विड्थ भी आपका टेन feet है। यहाँ पर हम वेंटिलेशन के लिए हम एक विंडोज़ दिए हैं जो कि थ्री feet का है और ये जो डोर है आपका ये फोर्टी इंचेस का है और यहाँ पर भी जो हम विंडोज़ दिए हैं ये आपका थ्री feet का है दोस्तों। जो इसी PLAN में आपको एक कॉमन टॉयलेट मिल जाता है, उसका लेंथ है आपका six feet three inch and width है आपका फाइव feet और यहाँ जो जो हम वेंटिलेशन के लिए दिए हैं आपका ये टू feet का है। यहाँ पर जो एक डोर है आपका टॉयलेट का, ये आपका थर्टी टू इंचेस का है। जो आपका दूसरा Bedroom है, दूसरा Bedroom का लेंथ है आपका इलेवन feet एंड विड्थ है आपका टेन feet. जो यहाँ पर हम वेंटिलेशन के लिए दिए हैं ये आपका थ्री feet का है और यहाँ पर जो डोर दिए हैं आपका फोर्टी इंचेस का है। तो आपको यहाँ इसी पर आपको एक किचन मिल जाता है। किचन का लेंथ है आपका इलेवन feet एंड विड्थ है आपका नाइन feet एट इंच। जो किचन का स्लैब है इसका विड्थ है आपका ट्वेंटी फाइव इंचेस का और इसका जो फ्लोर लेवल से स्लैब का हाइट है वो आपका थर्टी टू इंचेस। और यहाँ पर जो हम वेंटिलेशन के लिए किचन पर जो एक विंडोज़ दिए हैं ये थ्री feet का है। ये जो डोर है आपका ये फोर्टी इंचेस का है। ये जो इसमें आपको एक मास्टर Bedroom मिल जाता है, उसका लेंथ है आपका इलेवन feet एंड विड्थ है आपका टेन feet. और यहाँ पर जो आपका एक विंडोज मिल जाता है ये थ्री feet का है और ये जो आपका डोर है ये है आपका फोर्टी इंचेस का। जहाँ पर ओपन स्पेस होगा यहाँ पर जरूर एक विंडोज दीजिएगा क्योंकि वेंटिलेशन अच्छा होता है रूम के लिए। और जो आपका इसका अटैच टॉयलेट है उसका लेंथ है आपका six feet three inch and width है आपका फाइव feet. जो यहाँ पर वेंटिलेशन के लिए हम दिए हैं ये आपका टू feet का है और इस पर जो डोर है आपका ये थर्टी टू इंचेस का है। प्लीज़ चैनल को Subscribe करना ना भूले। अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर ज़रूर करें क्योंकि दूसरों को भी कुछ हेल्प हो जाए। कमेंट करके ये बताए कि आपको PLAN कौन सा साइज का PLAN चाहिए। और दोस्तों आपको फीडबैक ज़रूर देना है, आपको अच्छा लगा तो अच्छा, बुरा लगा तो बुरा। मैं आपका फीडबैक के इंतज़ार में रहता हूँ, मैं इसके लिए इम्प्रूव करूँगा आपको फीडबैक ही देख के। दोस्तों प्लीज़ दोस्तों ज़रूर सपोर्ट देना, आप बिल्कुल सपोर्ट नहीं दे रहे इसलिए मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ दोस्तों, प्लीज़ समझिए, मुझे बहुत ज़रूरत है आपका। ये आपका डिटेल साइज का फुल व्यू, हम आगे इसका डिटेल एस्टिमेट देखेंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखें, आपको इसमें सैंड के लिए कितना खर्च हो जाएगा, सीमेंट के लिए कितना खर्च हो जाएगा, आपका एस्टिमेट भी सब कुछ पता चल जाएगा, आपको कुछ भी डाउन नहीं रहेगा दोस्तों। अभी हम डिस्कस करेंगे आज का जो थ्री BHK का House Plan है उसका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट। इसमें जब मटेरियल कॉस्ट हो जाएगा वो हो जाएगा आपका nine lakh forty two thousand five hundred, labour charge हो जाएगा आपका three lakh sixty two thousand five hundred, engineer charge हो जाएगा आपका one lakh forty five thousand. Please दोस्तों आपका चैनल HomePlan4U को जरूर Subscribe करें। यहाँ पर जो bell icon होगा यहाँ पर प्रेस कर दे। प्रेस कर देने से ये होगा कि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा दोस्तों। और अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और प्लीज़ दोस्तों मुझे जरूर सपोर्ट दे।
इस वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा आप जितना पारे शेयर जरूर कीजिए आपका सोशल मीडिया पर, और हमें आप फॉलो कर सकते हैं। हमारा सोशल मीडिया का लिंक में जो है इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है दोस्तों, आप फॉलो कर सकते हैं हमें। और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके आप ही आगे बढ़े हैं दोस्तों, आप कुछ सपोर्ट नहीं देना है दोस्तों, रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ दोस्तों ज़रूर सपोर्ट दे दोस्तों। इसमें जो आपका सीमेंट के लिए चार्ज हो जाता है वो हो जाता है one lakh fifty nine thousand five hundred, sand के लिए हो जाता है आपका फिफ्टी एट थाउजेंड, एग्रीगेट के लिए हो जाता है आपका seventy two thousand five hundred, steel के लिए हो जाता है आपका twenty one sorry two lakh seventeen thousand five hundred, bricks के लिए हो जाता है आपका one lakh fifteen hundred, tiles के लिए हो जाता है आपका fifty eight thousand, plumbing work के लिए हो जाता है आपका forty three thousand five hundred, electrical के लिए हो जाता है आपका forty three thousand five hundred, sanitary के लिए हो जाता है आपका sixty thirty six thousand two hundred fifty, door windows के लिए हो जाता है आपका forty three thousand five hundred, painting work के लिए हो जाता है आपका sixty five thousand two hundred fifty, और एक्स्ट्रा वर्क सेफ्टी के लिए हम रखे हैं forty three thousand five hundred. आप इसे ज़्यादा रखेगा क्योंकि सेफ्टी पर्पज़ के लिए यूज होता है, जो कि मेटल के पर्पज़ के लिए हो जाता है। आपका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट हो जाता है आपका फोर्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड, इससे आपका ज़्यादा नहीं होगा। मैं इसको अप्रोक्सीमेट एक्स्ट्रा लेकर चला हूँ दोस्तों, इससे आपका ज़्यादा खर्च नहीं होगा, इसलिए ये अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट है। ये आपका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट का फुल व्यू। आज का जो प्लान है उसका पीडीएफ आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आपको मिल जाएगा। मिलते हैं एक नया वीडियो पे। Thank you, but मुझे ज़रूर सपोर्ट देना दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।